मध्यप्रदेश के बैतूल में दिव्यांग बच्चों ने बिरंग दियों को ऐसा रंग दिया क्यूंकि चर्चा होने लगी इन बच्चों ने 4000 दियों को कलर से सुन्दर बनाया है इनके बनाई दिये 36 गड़ों और भुपाल के लावा कई और शहरों में भी गए है इन रंग बिरंगे सुन्दर दियों को किसी कलाकार ने नहीं बलकि उन्हें दिव्यांग बच्चों ने सजाया है जो समाच से त्रिकिष्थ हो रहे हैं जिस समाच को ऐसा लगता है कि दिव्यांग बच्चे कुछ नहीं कर सकती उन्हें दिव्यांग बच्चों ने तयार किये दियों से कई घरों की दिपावली में रोशन देंगे बैतूर से 15 किलो मिटर दूर कर्ज गाउं में इस्थित दिव्यांग बच्चों का आश्रम घरवन्दा जिसमें वर्तमान में मानसिक दिव्यांग और अस्थित बाधित लगभग 18 बच्चे हैं इन बच्चों को स्वराज स्वरोजगार से जोड़ने के लिए अनूठी पहल की जा रही है दिपावली पर इन बच्चों ने 4000 दियों को रंगों से सजाया है सभी बच्चों ने मिलकर जो दिये तैयार किये हैं उनकी भी सप्लाई हाथों हाथ हो गई है इन दियों को खरीदने के लिए 36 गड़ भुपाल और कई शहरों से ओर्डर आये थे कई जगह दिये पहुंचा दिये गए हैं और कई जगह अभी पहुंचाना बाकी है